हेलो गाइस, नमस्ते, मैं आनंदी, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube channel Swasthya Nirbhar में। दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जहाँ भी होंगे अच्छे होंगे और मस्त होंगे, खुश होंगे। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आप सभी लोगों को यह बताने वाले हैं कि चाहे आपके कमर की चर्बी हो, पेट की चर्बी हो, चाहे आप कितना भी अच्छा खाना खाते हो, आपके जो खाना है वो पचता नहीं है, आपको हुल बढ़ता है, मिचली होती है, आपका खाना पेट में सड़ जाता है, आपका पाचन खराब है, पोटी साफ नहीं आती है, सुबह सुबह थकान कमजोरी महसूस होता है, आपको नींद अच्छे से नहीं आती, आपका खून जो है गाढ़ा हो चुका है, थक्का थक्का जम रहा है आपके शरीर में, आपके जो नसें हैं नीला पड़ रहा है, गांठ पड़ गया है आपके शरीर में, जोड़ों में दर्द है, आपको ऐसी कोई भी अगर प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिए। जो नुस्खा हम आपको बताने जा रहे हैं सिर्फ एक हफ्ते में आपकी जो प्रॉब्लम है गाइस जड़ से ख़त्म हो जाएगी। जो आप दवाइयों हज़ारों लाखों रुपए खर्च कर रहे थे, आपको यहाँ सिर्फ और सिर्फ आपके किचन में जो सामग्री है उससे ठीक हो जाएगी। बता देते हैं बहुत लोग क्या करते हैं कि हज़ारों लाखों रुपए का दवा खाते हैं, फिर भी अगर उनको आराम नहीं होता है, इधर उधर झाड़ फूक करवाते हैं, बहुत सारे नुस्खे ट्राई करते हैं, यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियो को सर्च करते हैं, गूगल पर देखते हैं, लेकिन जब उन्हें आराम नहीं मिलता है तो उन्हें अपने पैसों को लेकर, अपने टाइम वेस्ट को लेकर बहुत सारी तकलीफ होती है। लेकिन हम आपको बता देते हैं आप सही जगह पर आए हैं, सही चैनल पर आए हैं, आपको यहाँ से कोई भी फेक जानकारी नहीं मिलेगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा और यहाँ से कोई भी आपका पैसा भी खर्च नहीं होने वाला है, क्योंकि जो नुस्खा हम आपको बताने जा रहे हैं ना, ये आपके घर में, आपके किचन में है। हमारा बस यही उद्देश्य है कि हम जो भी आप लोगों को जानकारी दें, सही जानकारी दें और इसका जो भी रिजल्ट है हंड्रेड परसेंट सच आए और इसका जो भी रिजल्ट आए हंड्रेड परसेंट सही आए। तो बस आइए आप लोग हमारे साथ जुड़िए और हमारे चैनल को आगे बढ़ाएं, सपोर्ट करें। हमारे चैनल पर अगर आप लोग नए आए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन के घंटी को जरूर दबाएं ताकि ऐसी हमारी कोई भी नई नई वीडियो बने तो सबसे पहले आपके पास इसकी नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो आइए गाइस आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस हम आपको बता देते बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि सुबह जब भी सोकर उठते हैं तो उनको कमजोरी थकान आती है, या फिर अपने पैर को ज़मीन पे रखते हैं तो उनको जो पैर के एड़ियाँ होती हैं उसमें बहुत सारे ऐसे दर्द होता है और चौचक बराबर रख नहीं पाते हैं अपने पैर को, उनके घुटनों में दर्द होता है। जो लोग सुबह जॉगिंग करने जाते हैं या फिर जो लोग सुबह टहलने जाते हैं उनको भी जोड़ में दर्द होता है। साथ हम आपको ये भी बता देते हैं कि जो भी आप खाया पिया शरीर में आपको सूट नहीं करता है, सड़ जाता है खाना, आपका पोटी अच्छे से नहीं होता, आपको कोई भी खाना हजम नहीं होता, आपका पाचन खराब हो जाता है, आपके पेट में अनियमित दर्द होने लगता है, आपको बार बार यूरिन लगता है, आपके यूरिन में जो इन्फेक्शन हो गया है, साथ ही आपको अगर हार्ट अटैक की प्रॉब्लम या फिर दिल से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम या फिर पेट से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम जैसे कि गैस, एसिडिटी, खाना हजम ना होना, कच्ची ढेकारे, उल्टी मछली, ज़्यादा से ज़्यादा दस्त लगना, खून का मोटा होना, आपको डायरिया जैसे बुखार, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम है गाइस, सिर्फ एक नुस्खा मैं आपको बताऊँ, इससे जो भी आपकी शक्ति, जो भी एनर्जी आपकी ख़त्म हो चुकी है, आपको शरीर बहुत दुबला पतला हो गया है, बहुत ही कमजोरी आ चुकी है, तो ये नुस्खे से आपको बहुत सारी ताकत, एनर्जी, जो भी आपकी एनर्जी लॉस हो चुकी है, आपको जो भी प्रॉब्लम होती है, इस वीडियो में ये नुस्खा आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद, बहुत ही ज़बरदस्त काम करेगा। तो आइए जान लेते हैं उस नुस्खे के बारे में, आपको क्या खाना है, कैसे खाना है। तो इस नुस्खे में आपको लेना है गाइस लहसुन।
चौंक गए ना? ये लहसुन जो कि आप सभी लोगों के घरों में, किचन में आसानी से मिलता है, जो कि हर सब्जी में इसका इस्तेमाल किया जाता है। घर में दाल फ्राई होती है तो इसका इस्तेमाल किया जाता है। हज़ारों लाखों रुपए जो पैसा खर्च कर लेते हैं इन सब बीमारियों को दूर करने के लिए, फिर भी इसका रिजल्ट ज़ीरो के बराबर आता है। लेकिन इस लहसुन का इस्तेमाल कैसे करें जो कि आपकी जो प्रॉब्लम है आसानी से आसानी ठीक हो सके। तो आइए जान लेते हैं इस नुस्खे को तैयार करने का तरीका और खाने का सही तरीका। तो गाइस हम आपको यहाँ पे तीन टिप्स बताएंगे। जैसे कि बहुत लोगों को कच्चा लहसुन नहीं पसंद है या फिर बहुत लोगों को भुना हुआ लहसुन नहीं पसंद है, तो जो मैं तीन टिप्स बताऊंगी इन तीनों में से आप कोई भी एक फॉलो कर सकते हैं, उसे कंटिन्यू आप ले सकते हैं, ठीक है। तो गाइस पहला टिप्स ये है कि अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा गैस, एसिडिटी, diabetes, कच्ची ढेकारे, ज़्यादा पाद निकलता है, उसके लिए आपको लहसुन लेना है। तो गाइस अब चार से पाँच लहसुन की जो कली होती है उस कली को ले लीजिए, उसको छीलकर अच्छे से साफ कर लें, में सेंधा नमक डाल के सिलबट्टे में उसको कूट लें, ठीक है ना। उसका रस निकाल लीजिए चम्मच में, जो भी चार से पाँच बूंद या आधा चम्मच जो भी उसमें से रस निकले, आप उस लहसुन को रस को पी जाएं और उसमें से जो गुनगुना, हल्का गुनगुना नॉर्मल पानी लें। याद रहे कि आपको फ्रिज का पानी यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं पीना है, क्योंकि पॉइंट नंबर दो ये है कि अगर आपको इस तरह से उसका रस नहीं पीना है या फिर उस लहसुन को इस तरह से नहीं खाना है, तो आपको पॉइंट नंबर दो है वो भी आसान रहेगा। वो ये करना है कि आपको जो पाँच से छः लहसुन का कली लेके उसको साफ कर लें और उसको जो देसी घी होता है ना, उस देसी घी में भून के आप उसको रोज़ाना सुबह खा के बासी मुँह पानी पी सकते हैं। यहाँ पे नॉर्मल पानी पी सकते हैं या फिर हल्का गुनगुना पानी भी पी सकते हैं, ज़्यादा गर्म पानी ना हो, ठीक है, इस बात का ध्यान दें। और जो तीसरा टिप्स है, तीसरा टिप्स ये है कि आप बिना घी में भी भून के खा सकते हैं। हल्का सा तवे पे गर्म करने के भूनने के बाद आप उसको गुड़ के साथ खा सकते हैं। इसका फ़ायदा आपको जो मिलेगा इस गजब बताती हूँ, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। आपके शरीर में जो भी प्रॉब्लम होता है, पेट से जुड़ी प्रॉब्लम या फिर दिल से जुड़ी प्रॉब्लम है या फिर कमजोरी हो, थकान हो, खून की प्रॉब्लम हो, इस सारी प्रॉब्लम को दूर कर देगा सिर्फ एकमात्र उपाय, वो है लहसुन। लहसुन खाने से liverkiproblem दूर होती है, heartkiproblem दूर होती है, आपकी diabetes सही रहता है, ब्लड प्रेशर सही रहता है, cholesterol सही रहता है, पेट की जो गंदगी होती है, जो विषैले पदार्थ होते हैं वो सब बाहर निकल जाते हैं मलमूत्र के द्वारा। तो इसी तरीके से आप लोग इस जो मैं आपको उपाय बताई, आप इसको रोज़ाना अपने डाइट में शामिल करें। ये भी मैं आपको बता देती हूँ, सुबह नाश्ते से पहले इसका सेवन करना है और इसे खाने के बाद आपको आधे घंटे तक कुछ भी नहीं खाना, इस बात का ध्यान दें। तो गाइस मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जो हमने आप लोगों को नुस्खा बताया, इससे आप लोगों को कुछ ना कुछ ज़रूर जानकारी मिली होगी और आप लोग अपनी परेशानी को दूर करने के लिए इस नुस्खा को ज़रूर अपनाएंगे। अगर अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करें, ताकि वो लोग भी अपनी प्रॉब्लम को, अपने जो भी बीमारी है, जो भी परेशानी है, पैसे जो लोग आप इधर उधर इन्वेस्ट करें वो अपने घर पर ही बचा के रखें और अपने प्रॉब्लम को आसानी से घरेलू नुस्खे से जो आपके घरों में, आपके किचन में उपलब्ध है उससे दूर करें। इससे आपको कोई भी साइड इफेक्ट, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता, क्योंकि जो घरेलू औषधियाँ होती हैं वो बहुत ही ताकतवर, बहुत ही फायदेमंद होती हैं। इसे आप छोटे बच्चों को भी दे सकते हैं। तो चलिए गाइस आज के लिए इतना ही, मैं मिलती हूँ फिर किसी एक अलग नए वीडियो नए नुस्खे के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।